Welcome friends हमारे YouTube channel RK Nursing Academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं ये क्वेश्चन। तो आइए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। फर्स्ट क्वेश्चन है, commonest common cell microbes present into oral cavity, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। देखिए Jawahar Rajasthan medical college staff nurse 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है।
क्वेश्चन कह रहा है कि मौखिक गुहा में मौजूद सबसे आम रोगाणु कौन सा है? तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, बेसिलस एसिडोफिलस। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट है, बेसिलस एसिडोफिलस। एक्सप्लेन देख लें। लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस एक बैक्टीरिया की प्रजाति होती है। जो लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस है ये एक बैक्टीरिया की प्रजाति है जो दूध में पाए जाने वाली शुगर अर्थात लैक्टोज की फर्मेंटेशन से लैक्टिक एसिड पैदा करती है। लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस एक बैक्टीरिया की प्रजाति है जो दूध में पाए जाने वाली शुगर अर्थात लैक्टोज के फर्मेंटेशन से लैक्टिक एसिड पैदा करती है। अगला पॉइंट है, यह ओरल और वजाइना में पाए जाने वाले कॉमन सेल माइक्रोबेस अर्थात फ्लोरा में मुख्य पार्ट होते हैं। जो आपका अगला पॉइंट है, यह ओरल और वजाइना में पाए जाने वाले कॉमन सेल माइक्रोबेस फ्लोरा के मुख्य पार्ट होते हैं। अगला पॉइंट है, Helicobacter pylori mainly present into stomach, E coli into colon. Helicobacter pylori mainly present into stomach and E coli या ई कोली इनटू कोलोन। जो आपका थर्ड पॉइंट है ये कह रहा है कि हेलिकोबैक्टर पाइलोरी मुख्य रूप से पेट में और ई कोली बड़ी आंत में मौजूद होती है। अगला क्वेश्चन है, दो नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। Which acid convert milk into curd, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, E S I C staff nurse Delhi में पूछा गया क्वेश्चन है 2009 में। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। Which acid convert milk into curd, कौन सा एसिड है जो मिल्क को दही में कन्वर्ट कर देता है? तो ये तो सभी को पता होगा, वेरी सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, लैक्टिक एसिड। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है, लैक्टिक एसिड। यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus acidophilus a genus of gram positive anaerobic bacilli. दूध में पाई जाने वाली शुगर के फर्मेंटेशन से लैक्टिक एसिड बनते हैं या बनाते हैं। लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस दूध में पाए जाने वाले शुगर के फर्मेंटेशन से लैक्टिक एसिड बनाते हैं और लैक्टिक एसिड दूध का दही बनाने में, लैक्टिक एसिड दूध का दही बनाने में अर्थात कर्डलिंग अथवा सोरिंग, मतलब दही बनाने में या फिर खट्टा करने के लिए जिम्मेदार होता है। जो आपका लैक्टिक एसिड है वो कर्डलिंग अथवा सोरिंग के लिए जिम्मेदार होता है। अगला पॉइंट है तीसरा नंबर कि lactobacillus action is also responsible for souring of milk. Lactobacillus action is also responsible for souring of milk. दूध को खट्टा करने के लिए लैक्टोबैसिलस जो है वो आपका जिम्मेदार है। अगला क्वेश्चन है तीन नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। क्वेश्चन नंबर तीन है, motilin is secreted by cells in, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, बताएं मोटिलिन को किन कोशिकाओं के द्वारा स्रावित किया जाता है। तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए एम्स नागपुर नर्सिंग ऑफिसर फरवरी 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा इलियम। ऑप्शन डी आपका राइट है इलियम। एक्सप्लेन देख लें। Motilin is a polypeptide that stimulates and controls contractions of the GIT. It is secreted by mucosa of the small intestine. यह छोटी आंत की म्यूकोसा द्वारा स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन है चार नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। A bactericidal enzyme found in nasal intestinal secretion is, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए R U H S post basic B S C nursing entrance exam 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है ये, तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन कह रहा है कि नेजल आंत्र स्राव में पाया जाने वाला एक बैक्टीरिया साइडल एंजाइम कौन सा है, बताएं क्या होगा। बैक्टीरियोसाइडल एंजाइम कौन सा है, नेजल आंत्र में पाया जाने वाला एक बैक्टीरिया साइड बैक्टीरियोसाइडल एंजाइम कौन सा है, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो क्वेश्चन है ऑप्शन ए यहाँ पे, सॉरी ऑप्शन आपका ए राइट होगा लाइसोजाइम। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट है लाइसोजाइम। एक्सप्लेन देख लें यहाँ पे, लाइसोजाइम एक एंजाइम होता है जो neutrophils, macrophages, tears, saliva, intestinal juice व अन्य कुछ बॉडी सिक्रेशन में पाया जाता है। जो आपका लाइसोजाइम है वो एक एंजाइम होता है जो कि neutrophils, macrophages, tears, saliva, intestinal juice व कुछ अन्य बॉडी सिक्रेशन में पाया जाता है। अगला पॉइंट है it inhibits the growth of bacteria by damaging their cell walls.
अगला क्वेश्चन है पाँच नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। Wermer syndromes is considered as, RRB staff nurse 2009 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। सॉरी 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है, Wermer syndrome is considered as, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, मेन फर्स्ट, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट है, मेन फर्स्ट। एक्सप्लेन देख लें कि multiple endocrine neoplasia type first, multiple endocrine neoplasia type first अर्थात मेन फर्स्ट एंडोक्राइन ग्लैंड जैसे कि पैराथायराइड, पिट्यूटरी आदि के ट्यूमर से संबंधित एक हेरिडेटरी कंडीशन होती है। अगला पॉइंट है MEN first was originally known as Wermer syndrome. Third point है आपका multiple endocrine neoplasia type second, MEN second, type second अर्थात MEN second called simple syndrome. अगला क्वेश्चन है छह नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। कौन सा मिल्क बेबी की भूख को संतुष्ट करता है? कौन सा मिल्क बेबी की भूख को संतुष्ट करता है? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और कई बार पूछा भी गया है ये क्वेश्चन, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। कौन सा मिल्क बेबी की भूख को संतुष्ट करता है? देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, हिंद मिल्क। देखिए बहुत बार आप पढ़ चुके हैं ये question, Hind milk, option D यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। प्रसव के प्रथम तीन दिन में आने वाले थिक येलो मिल्क जिसमें कि एंटीबॉडीज अर्थात आईजीए, इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा अधिक व फैट की मात्रा कम होती है, वह कोलेस्ट्रम कहलाता है, इसे कोलेस्ट्रम कहा जाता है। प्रसव के प्रथम तीन दिन में आने वाले थिक येलो मिल्क जिसमें कि एंटीबॉडीज अर्थात आईजीए प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स की जो मात्रा है वो अधिक व फैट की मात्रा कम होती है, उसे कोलेस्ट्रम कहा जाता है। अगला पॉइंट है कि कोलेस्ट्रम के बाद, कोलेस्ट्रम जब खत्म होता है उसके बाद, कोलेस्ट्रम के बाद अगले तीन से पंद्रह दिनों तक, अगले तीन से पंद्रह दिनों तक निकलने वाले मिल्क को ट्रांजिशनल मिल्क कहा जाता है। कोलेस्ट्रम के बाद अगले तीन से पंद्रह दिनों तक निकलने वाले जो मिल्क है उसे ट्रांजिशनल मिल्क कहा जाता है। अगला पॉइंट है थिक मिल्क। थिक मिल्क जो ब्रेस्ट फीडिंग के अंत में निकलता है, जो ब्रेस्ट फीडिंग के अंत में निकलता है, थिक, थिक मिल्क जो ब्रेस्ट फीडिंग के अंत में निकलता है जिसमें कि फैट और एनर्जी अधिक होती है। जो आपका थिक मिल्क है ये ब्रेस्ट फीडिंग के अंत में निकलता है, इसमें फैट और एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, जो बेबी की भूख को शांत करता है उसे हिंद मिल्क कहा जाता है। इसी को थिक मिल्क और हिंद मिल्क के नाम से भी जाना जाता है। जो थिक मिल्क है इसमें क्या होता है कि फैट और एनर्जी दोनों अधिक मात्रा में होती हैं और ये क्या करता है, बेबी की भूख को शांत करता है, तो इसे हिंद मिल्क के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पे अगला पॉइंट आपका डाइल्यूटेड मिल्क कौन, डाइल्यूटेड मिल्क क्या है? तो डाइल्यूटेड मिल्क जो कि ब्रेस्ट फीडिंग के शुरुआत में निकलता है, डाइल्यूटेड मिल्क जो ब्रेस्ट, ब्रेस्ट फीडिंग की शुरुआत में निकलता है तथा उस जिसमें वाटर होता है, प्रोटीन होती है, विटामिन्स और शुगर अधिक मात्रा में होती है। जिसमें वाटर, प्रोटीन, विटामिन व शुगर अधिक मात्रा में होती है वह फॉर मिल्क कहलाता है। इसे डाइल्यूटेड मिल्क को ही, डाइल्यूटेड मिल्क को ही फॉर मिल्क कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है 7 नंबर आपकी स्क्रीन पर है। राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन से एक के अलावा सभी ब्रेस्ट फीडिंग के समय सामान्य मैटरनल रिफ्लेक्स होते हैं? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। निम्न में से कौन से एक के अलावा सभी ब्रेस्ट फीडिंग के समय सामान्य मैटरनल रिफ्लेक्स होते हैं? इग्नू पोस्ट बीएससी नर्सिंग 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, secretion of progesterone, secretion of progesterone, option B यहाँ पे आपका राइट है। अब एक्सप्लेन देख लें। ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान ऑक्सीटोसिन और प्रोलैक्टिन का लेवल बढ़ जाता है। जब ब्रेस्ट फीडिंग कराई जाती है तो वहाँ पे ऑक्सीटोसिन और प्रोलैक्टिन का जो लेवल है वो बढ़ जाता है। अगला पॉइंट है ऑक्सीटोसिन लेट डाउन रिफ्लेक्स और निप्पल इरेक्शन, निप्पल इरेक्शन तथा प्रोलैक्टिन ब्रेस्ट की एक्नी सेल से मिल्क सिक्रेशन को बढ़ाता है। अगला पॉइंट है आपका थर्ड पॉइंट, ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान एस्ट्रोजन व प्रोजेस्ट्रॉन का जो लेवल है वो कम रहता है। जब ब्रेस्ट फीडिंग कराई जाती है तो उस समय जो एस्ट्रोजन हार्मोन्स होता है और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स होता है इनका लेवल बहुत कम रहता है। अगला क्वेश्चन है 8 नंबर आपकी स्क्रीन पर है। राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। क्वेश्चन है न्यू बॉर्न में मुख्य रूप से किस विटामिन की कमी होती है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। न्यू बॉर्न में मुख्य रूप से किस विटामिन की कमी पाई जाती है? देखिए Jawahar Rajasthan medical college staff nurse 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है। सभी को पता है कि न्यू बॉर्न जो बेबी होता है उसमें किस विटामिन की कमी पाई जाती है? तो यहाँ पे विटामिन के की कमी पाई जाती है। न्यू बॉर्न बेबी में विटामिन के की कमी पाई जाती है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, ये रहा एक्सप्लेन। न्यू बॉर्न जो आपका फर्स्ट पॉइंट है, न्यू बॉर्न द्वारा मुंह मुंह से फूड नहीं लेने तक, न्यू बॉर्न के द्वारा मुंह से फूड नहीं लेने तक कोला कोलोन स्ट्राइल रहती है। न्यू बॉर्न द्वारा मुंह से फूड नहीं लेने तक कोलोन स्ट्राइल रहती है, जिसमें कोलोन में पाए जाने वाले लाभदायक अर्थात कॉमन सेल बैक्टीरिया विकसित नहीं हो पाते हैं। विटामिन के का निर्माण इन्हीं बैक्टीरिया से होता है। जो विटामिन के है इसका निर्माण इन्हीं बैक्टीरिया से होता है, अतः जन्म पर विटामिन के की कमी रहती है। जन्म के समय विटामिन के की कमी रहती है। अब यहाँ पे आपका अगला पॉइंट है कि अतः ब्लीडिंग की संभावना को कम करने के लिए, अतः ब्लीडिंग की संभावना को कम करने के लिए जन्म के समय विटामिन के वन मिलीग्राम, एक एम जी, एक मिलीग्राम का इंजेक्शन I am root से अर्थात वेस्टस लेटरलिस मसल्स में लगाया जाता है।
अतः ब्लीडिंग की संभावना को कम करने के लिए जन्म के समय विटामिन के का जो इंजेक्शन है वो एक मिलीग्राम इंजेक्शन जो I M route, intramuscular route के द्वारा वेस्टस वेस्टस लेटरलिस, ठीक है, वेस्टस लेटरलिस मसल्स में लगाया जाता है। अगला पॉइंट है कि vitamin K is also vitamin K is also poorly transferred across the placenta and fetal liver store are also low. अगला पॉइंट है विटामिन के डिफिशियंसी ब्लीडिंग, विटामिन के डिफिशियंसी ब्लीडिंग। देखिए वी के बी डी, वी के बी डी को देखकर आप परेशान ना हो कि ये क्या लिख गया, ठीक है। इसका मतलब ये है कि विटामिन के डिफिशियंसी ब्लीडिंग, यही यही पूरा नाम लिखा है यहाँ पे वी के डी बी, ठीक है, वी के डी बी जो लिखा हुआ है आपका विटामिन के डिफिशियंसी ब्लीडिंग, ये सिक्स मंथ तक हो सकती है। जो आपके विटामिन के की कमी के कारण जो डिफिशियंसी के कारण जो ब्लीडिंग होती है वो कई छः महीने तक हो सकती है, लेकिन या बर्थ से दो मंथ तक अधिक कॉमन होती है, या जन्म से दो मंथ तक क्या होता है कि अधिक कॉमन होती है। अगला क्वेश्चन है नौ नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। जन्म के समय इन्फेंट जिस ग्रे व्हाइट मैटर से कवर्ड रहता है उसे क्या कहा जाता है? जन्म के समय जो इन्फेंट होता है वो जिस ग्रे वाइट मैटर से कवर कवर्ड रहता है, ढका हुआ रहता है, उसे क्या कहा जाता है? देखिए बीएसएफ स्टाफ नर्स में पूछा गया क्वेश्चन है दो हज़ार पंद्रह में एसआई में, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा, वर्निक्स कैसियोसा, ऑप्शन बी आपका राइट है, वर्निक्स कैसियोसा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, इंट्रायूट्राइन लाइफ में फेटस के ऊपर पाई जाने वाली ग्रे व्हाइट रंग की protective sebaceous protective sebaceous covering को वर्निक्स कैसियोसा कहते हैं। इंट्रायूट्राइन लाइफ में फेटस के ऊपर पाई जाने वाली ग्रे व्हाइट रंग की जो प्रोटेक्टिव सेबेसियस कवरिंग होती है, जिससे वो कवर रहता है इन्फेंट, उसे वर्निक्स कैसियोसा कहा जाता है। अगला पॉइंट है, डिलीवरी के बाद इसे उतारना आवश्यक भी नहीं होता है। अ, अगला क्वेश्चन है दस नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। चौदह वर्ष की गर्भवती फीमेल की केयर की प्लानिंग करते समय, एक चौदह वर्ष की लेडी है, उसकी मतलब प्लानिंग केयर प्लानिंग करते समय, चौदह वर्ष की जो गर्भवती है फीमेल की जो केयर की प्लानिंग करते समय, उसके देखरेख की प्लानिंग करते समय एक नर्स को रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि किशोरावस्था जो आपकी एडोलेसेंट होते हैं, ठीक है, इसका मतलब होता है किशोरावस्था, इसमें रिस्क होती है। अब बताएं क्या है इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए R H S post basic nursing intersection दो हज़ार तेरह में पूछा गया क्वेश्चन है कि चौदह वर्ष की गर्भवती फीमेल की केयर की केयर की जब प्लानिंग आप कर रहे हैं या आ, करते समय एक नर्स को रिकॉग्नाइज करना चाहिए किस चीज़ की, कि जो किशोरावस्था है उस समय जो एडोलेसेंट गर्ल्स है या ठीक है, उसमें रिस्क होती है।
तो देखिए कौन सी रिस्क होती है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, iron deficiency anaemia, iron deficiency anaemia. अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, किशोरियों अर्थात कुछ प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन के लिए, किशोरियों अर्थात कुछ प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन के लिए अधिक रिस्क होती है, जैसे कि iron deficiency anaemia, iron deficiency anaemia, pregnancy induced hypertension, preterm labour अर्थात L B W, newborns, cephalo cephalopelvic disproportion, S T D व सब्सटेंसेस एब्यूज इत्यादि।